से स्वागत है आप सभी का Manoj study centre YouTube channel पे। गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग सभी को, जय हिंद सभी को, वंदे मातरम। और यहाँ पर देखिए डेली रात साढ़े आठ बजे आपकी क्लास चलती है हिंदी की, यहाँ पर टॉप फिफ्टी प्रश्नों की। और यहाँ पर डेली क्लास आपकी चलती है। देखिए पहला प्रश्न आपको देखिए जवाब देना है और पूछा गया है, मच्छरों के प्रकोप के संबंध में शिकायत पत्र लिखना हो तो किसे लिखेंगे, है ना। यहाँ पर देखिए कमेंट करना है। और यहाँ पर देखिए जवाब हमारे बीच आ चुका है। पहले नंबर का बताया जा रहा है माननीय स्वास्थ्य अधिकारी को, जो कि बिल्कुल सही आंसर दिया गया है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका। चलिए यहाँ पर देखिए सेकंड नंबर आपको बताना है। हाँ बिल्कुल सही है, पहले नंबर का आपका ए होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए सेकंड नंबर है, यहाँ पर आपको देखिए जवाब देना है। एक बार देखिए वॉइस वगैरह चेक कर लीजिए, वॉइस क्लियर पहुंच पा रही है, फिर क्लास को एक बार देख लीजिए वॉइस क्लियर आ रही है। चलिए यहाँ पर देखिए सेकंड नंबर आपसे पूछा गया, जिनका उच्चारण स्वतंत्रता से होता है और जो व्यंजन के उच्चारण में सहायक होते हैं उन्हें क्या कहते हैं। यहाँ पर देखिए आपका जवाब हो जाएगा स्वर। देखिए स्वर जो होते हैं स्वतंत्र होते हैं और इनका व्यंजन के उच्चारण में क्या होता है, सहायक होते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी होगा, जो कि बिल्कुल सही जवाब दिया गया, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। यहाँ पर देखिए बताइए ई और बड़ी ई, चाचा जा झा इया आदि का उच्चारण किससे होता है। क्वेश्चन नंबर देखिए तीन नंबर जवाब देना है। हाँ यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब दिया गया, तालव्य से होता है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया। अगला प्रश्न बताइए, एक से अधिक वर्णों के मेल को क्या कहते हैं, है ना। एक से अधिक वर्णों के मेल को क्या कहते हैं, चार नंबर बताइए। तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा चार नंबर का सी, व्यंजन कहते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी होगा। अगला प्रश्न बताइए। चलिए हाँ बिल्कुल सही है, चार नंबर का बिल्कुल सही जवाब दिया गया था, सी होगा। चार नंबर का सी होगा, है ना। एक से अधिक वर्णों के मेल को क्या कहते हैं, व्यंजन ही कहते हैं ना, एक से अधिक वर्णों के मेल को। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए यहाँ पर बताइए निम्नलिखित शब्दों में से स्वर संधि को पहचानिए। पांच नंबर क्या होगा, तो पांच नंबर का आपका यहाँ पर क्या होगा, स्वर संधि को देखिए आपको बताना है, है ना। यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा बताइए। हाँ बिल्कुल सही है, यहाँ पर पुस्तकालय आपका होगा, बिल्कुल सही है। मुंबई में गगनचुंबी इमारतें बहुत हैं, रेखांकित शब्द में कौन सा समास समाहित है। देखिए छह नंबर का जवाब दिया जा रहा है, कह रहा है ए नंबर होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया, ए नंबर होगा, तत्पुरुष होगा। हमें अपशब्द नहीं बोलना चाहिए, व्याकरण की दृष्टि से रेखांकित शब्द यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है। हमें अपशब्द नहीं बोलना चाहिए।
और यहाँ पर देखिए सेवन नंबर का जवाब आ चुका है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर आंसर बताया जा रहा है उपसर्ग होगा, बिल्कुल सही आंसर है आपका, सी नंबर होगा, है ना, आप उपसर्ग है, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, अफसोस मैं नहीं जा सका। देखिए अफसोस आपने देखा होगा, ये ये वर्ड तभी यूज होता है, है ना, जब दुख वगैरह है, शोक सूचक अव्यय होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। आठ नंबर का यहाँ पर बी नंबर आपका सही होगा। निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्दों को देखिए यहाँ पर पहचानिए, यहाँ पर क्या होगा। नौ नंबर का देखिए आपको जवाब देना है। और यहाँ पर बताया जा रहा है कुकुर, कुक, कुकुर लिखा है, हाँ कुकुर लिखा हुआ है। तो कुकुर जो लिखा हुआ है, हाँ इसका तद्भव कुत्ता होता है। इसका तद्भव दोस्तों क्या होता है, कुत्ता होता है, इसलिए आंसर आपका जो होगा बिल्कुल सही होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्दों को देखिए पहचानिए। दस नंबर का जवाब यहाँ पर क्या होगा, देखिए दस नंबर का जवाब हमारे बीच आ चुका है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। यहाँ पर जो आपका तद्भव शब्द होगा आपका आलस होगा, आलस पहला विकल्प होगा। अगर यहाँ आलस से लिखा होता तब आपका तत्सम होता, ठीक है ना, बिल्कुल सही है। यहाँ पर देखिए अगर हम बात करते हैं कुष्ठ, कुष्ठ हमारा तत्सम है, इसका तद्भव कोढ़ होता है। अंधकार की बात करेंगे, अंधकार ये भी तत्सम है, इसका अंधेरा होता है तद्भव। और उल्लास भी आपका तत्सम शब्द है, इसका हुलास होता है तद्भव। अगला प्रश्न बताइए, यहाँ पर देखिए आपको बताना है नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से अर्ध तत्सम शब्दों को पहचानिए। ग्यारह नंबर का देखिए आपको जवाब देना है, यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या होगा, अर्ध तत्सम शब्दों को पहचानिए। तो ग्यारह नंबर में जो आपका लिखा हुआ है दही, दही जो आपका है ये आपका अर्ध तत्सम शब्द होता है, है ना। यहाँ पर राइट राइट आंसर बिल्कुल सही है, बी नंबर होगा। हाँ ग्यारह नंबर का बी है। यहाँ पर बताइए विदेशी शब्दों को पहचानिए। बारह नंबर में यहाँ पर जवाब क्या होगा, तो जो आपका पहला विकल्प आपका लिखा हुआ है गिलास, गिलास आपका शब्द कैसा है, विदेशी शब्द है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। देखिए ये जो अचल है, आश्चर्य है, है ना, ये सब आपके छाता, ये सब आपके देश शब्द है, देसी शब्द जिसे कहते हैं, है ना, देसी है। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित विशेषणों में से संज्ञा को पहचानिए। अब देखिए बहुत ही आसान है, संज्ञा बता सकते हैं, आसमानी, नियमित, पाश्चात्य, है ना। तो यहाँ पर जो आपका लिखा हुआ है, हाँ बिल्कुल सही है, यहाँ पर अनुशासन, अनुशासन क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। आप की, आपकी सब राह देख रहे हैं, रेखांकित शब्द में कौन सर्वनाम है, चौदह नंबर बताइए। तो यहाँ पर आपका आप लगा है ना, तो समझ गए होंगे निजवाचक होगा। निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण को पहचानिए, पंद्रह नंबर में जवाब देना क्या होगा। पंद्रह नंबर में देखिए आपको बताना है विशेषण को बताइए, यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर आंसर आपका बी नंबर होगा, नैतिक। हाँ बिल्कुल सही है, पंद्रह का बी होगा। उसे धीरे धीरे लिखने की आदत है, रेखांकित शब्द यहाँ पर क्या होगा, सोलह नंबर में धीरे धीरे लिखा हुआ है, इसका मतलब ये आपका क्या है, ये क्रिया विशेषण है। क्रिया विशेषण, जिन शब्दों के द्वारा क्रिया विशेषण या दूसरे क्रिया विशेषण की विशेषता का बोध होता है उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए नंबर आपका सही होगा।
वह पढ़ता है लेकिन बात भी बहुत करता है, व्याकरण की दृष्टि से रेखांकित शब्द को पहचानिए। तो सत्रह नंबर का यहाँ पर जवाब अगर आपका आ रहा है ऑप्शन नंबर बी अव्यय है, तो समझ जाइए बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, लेकिन है ना अव्यय होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, बिल्कुल सही है। रविवार है वह घर पर ही रहेगा, रेखांकित शब्दों को पहचानिए, है ना। रविवार है वह घर पर ही रहेगा, रेखांकित शब्द यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो ये आपका निपात हो जाएगा, ठीक है ना। अठारह नंबर का यहाँ पर सी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। जैसे हाँ जैसे ही है ना, ये जो आपके लिखे हुए हैं ना भी तो मात्र भर तक, ये सब आपके निपात में आते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर दिया गया है। आकाश में चंद्रमा चमक रहा है, रेखांकित शब्द का पर्यायवाची इनमें से कौन सा नहीं है? तो आकाश में चंद्रमा चमक रहा है, व्योम, गगन, नभ, ये सब है, बट यहाँ जो रसाल लिखा हुआ ये आपका नहीं होगा। उन्नीस नंबर का सी नंबर करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। रसाल दोस्तों ये आम का पर्यायवाची होता है, किसका है? आम का होता है। संतोष यहाँ पर लिखा हुआ है महाधन है, रेखांकित शब्द का सटीक विलोम क्या होगा बीस नंबर में? तो संतोष का विलोम सिंपल सी बात है असंतोष होगा, ऑप्शन नंबर आपका ए होगा। युग में शब्द की कौन सी जोड़ी आपकी यहाँ पर सही लिखी हुई है, है ना। यहाँ पर देखिए आपको बताना है इनमें से कौन सा आपका जोड़ा सही लिखा हुआ है। तो न्याय अन्याय सही है, धरा पृथ्वी ये भी सही है, है ना। इक्कीस नंबर में आपको बताना है अचल और अचला, है ना, अचल और अचला यही वाला आपका जो है जोड़ी सही है, है ना, सही। अच्छा सही बोला, सही बोला गया है, न्याय अन्याय कौन सी जोड़ी सही है? देखिए न्याय अन्याय जोड़ी पूछा गया ना, ये एक तरीके से विलोम है आपका। न्याय का अन्याय क्या है? विलोम है। मान का अपमान विलोम है, है ना, ये सब आपके विलोम है, ठीक है ना। धरा पृथ्वी एक दूसरे क्या है, ये ये आपका क्या है, पर्यायवाची है। यहाँ पे आंसर सी होना चाहिए। देखो यहाँ पर युग में बोला गया था ना, कहीं ना कहीं ये आपके पर्यायवाची है, है ना, ये धरा और पृथ्वी ये ये पर्यायवाची है। मान अपमान तो जानते ही हैं विलोम है, न्याय अन्याय भी विलोम है। लेकिन देखिए अचल जो होता है ना, अचल का मतलब होता है स्थिर, और अचला का मतलब होता है पृथ्वी। अचला का मतलब क्या होता है? पृथ्वी। तो यहाँ पे आंसर आपको सी नंबर ही लगाना होगा, यही आपका एक जोड़ी है आपका जो सही है, अचल और अचला। नहीं नहीं बी नहीं होगा, यहाँ पर 21 नंबर का आपका सी बिल्कुल सही होगा। युग में देखिए यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर तो आपका विलोम हो रहा है, इसमें भी विलोम हो रहा है, अचल और चल, हाँ ये अगर लिखा होता तो फिर आपके विलोम हो जाता, ये पर्यायवाची हो रहा है। लेकिन ये वाला जो है ना, अचल का मतलब क्या होता है? अचल का मतलब आपका होता है स्थिर, और अचला का मतलब क्या होता है? पृथ्वी होता है।
चलिए अगला प्रश्न बताइए। दूसरों की बातों में दखल देना के लिए यहाँ पर एक शब्द क्या होगा? बाईस नंबर। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा, सिंपल सी बात है, हस्तक्षेप। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर सही होगा। मुंबई के निकट पूना है, रेखांकित शब्द यहाँ पर क्या होगा? तेईस नंबर। मुंबई के निकट पूना है, यहाँ पर रेखांकित शब्द क्या होगा? तो संबंध सूचक है, ये आपको देखिए यहाँ पर आंसर क्या होगा? आपका बी होगा। बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। माता पिता अपने बच्चों के लिए कड़ी मेहनत करते हैं, रेखांकित शब्द यहाँ पर क्या होगा? माता पिता अपने बच्चों के लिए कड़ी मेहनत करते हैं, यहाँ पर देखिए आपको बताना है। राइट राइट आंसर क्या होगा? चौबीस नंबर। और यहाँ पर बिल्कुल सही है, परसर्ग होगा, है ना, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी नंबर राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। परसर्ग या कारक, है ना। देखिए कारक को प्रकट करने वाले जो आपके सहायक तत्व होते हैं या चिन्ह होते हैं उन्हीं को तो कहते हैं परसर्ग। जैसे के लिए, को, ने, में, पर, आपने पढ़ा होगा ना, कर्ता ने, यही सब आपके परसर्ग होते हैं। वचन की दृष्टि से कौन सा जोड़ा आपका सही नहीं है? पच्चीस नंबर में देखिए आपको बताना है कौन सा सही नहीं है। लता लताएं, है ना, यहाँ पर घोड़ा घोड़े, किताब किताबें, है ना, सखी और सखियां। तो यहाँ पर जो आंसर आपका होगा, यहाँ पे आपका सखी और सखियां, सखियां में इसमें छोटी का मंत्र लगनी चाहिए दिखा में, है ना, यहाँ बड़ी लगा हुआ है, यही वाला आपका जोड़ा सही नहीं है। सखियां कैसे लिखा जाता है? इस तरीके से लिखा जाता है, ठीक है ना। ये इस तरीके से अगर लिखा होता तो हम कह देते सही, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर बिल्कुल सही है, मतलब सही नहीं है। जिस वाक्य में कर्म के अनुसार क्रिया में परिवर्तन होता है उस वाक्य को क्या कहते हैं? छब्बीस नंबर, तो उसे कहते हैं कर्म की बात हो रही है ना, तो आंसर आपका कर्मवाच्य होगा। निम्नलिखित वाक्यों में से भविष्यत काल को पहचानिए। सत्ताईस नंबर का जवाब यहाँ पर क्या होगा? तो सत्ताईस नंबर का सी होगा, मैं कल घूमने जाऊंगी। मैं कल घूमने जाऊंगी, यहाँ पर कैसा है आपका भविष्यत काल है सामान्य। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं गाय घास चरती है, ये आपका वर्तमान काल है, सामान्य वर्तमान काल है। और रोहन मुंबई गया था, ये आपका पूर्ण भूतकाल है, है ना, पूर्ण भूतकाल है। और यहाँ माँ बच्चे को पढ़ा रही है, ये आपका तात्कालिक वर्तमान काल आपका होगा। मध्यम पुरुष तू का सही बहुवचन क्या होगा? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा बिल्कुल सही है, अट्ठाईस नंबर का बी होगा, तुम लोग। जिस वाक्य में इसलिए और क्योंकि लेकिन परंतु आदि समुच्चय बोधक सब जुड़ते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, ये हमने कई बार बताया है, उन्हें हम संयुक्त वाक्य कहते हैं। अगर ये शब्द अगर आपको कहीं देखने को मिलते हैं तो समझ जाइएगा संयुक्त वाक्य आपका यहाँ पर सही होगा। उनतीस नंबर का ये बिल्कुल सही है। बच्चे खेल रहे हैं, अर्थ के आधार पर वाक्य का प्रकार बताइए। तीस नंबर का जवाब यहाँ पर क्या होगा? बच्चे खेल रहे हैं, ये आपका क्या होगा? ये आपका हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया, ऑप्शन नंबर यहाँ पे विधान वाक्य हो जाएगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। तुमको मुझे पढ़ाना है, अशुद्ध अंश को पहचानिए। इकतीस में क्या होगा? तो यहाँ पर तुमको, है ना, यही अशुद्ध है आपका, है ना, यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तुम्हें मुझे पढ़ाना, यहाँ पर तुम्हें होना चाहिए था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए बिल्कुल सही है। मुझे बाहर जाना है, है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना रेखांकित शब्द है, यहाँ पर रेखांकित चिन्ह को पहचानिए। मुझे बा, बाहर जाना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है लिखा ना, आप देख रहे हैं पूर्ण विराम लगा है, तो बस ऑप्शन नंबर यहाँ पे पहला ही विकल्प आपका यहाँ पर हो जाएगा, बिल्कुल सही है। किसी पद उपवाक्य याद की विशेषता दिखाने के लिए शब्द के नीचे एक रेखा खींचते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? उसे दोस्तों कहते हैं, क्या कहते हैं? अधोरेख चिन्ह कहते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी होगा। उसने तो मेरी आंखें खोल दी, रेखांकित मुहावरे का अर्थ क्या होगा? चौंतीस नंबर में देखिए आपको बताना है, उसने तो मेरी आंखें खोल दी, ये इसका मतलब होता है भ्रम को दूर करना। आग लगने पर कुआं खोदना, लोगों के सही अर्थ क्या होगा? बहुत बार कराया है। आग लगने पर कुआं खोदने का मतलब होता है संकट के समय बचाव के लिए सोचना। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट होगा। पृथ्वी, ग्रहों, तारों आदि का स्थान वाक्यांश के लिए उचित शब्द यहाँ पर क्या होगा? छत्तीस नंबर में आपको बताना है। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे पृथ्वी, ग्रह, तारों, ये आपके लिए क्या इसका आंसर सही होना चाहिए? अंतरिक्ष होगा। बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। निम्नलिखित में से समानार्थी जोड़ी को स्पष्ट करिए। सैंतीस नंबर बताइए। समान अर्थ को व्यक्त करने वाले जो शब्द होते हैं उनको हम समानार्थी शब्द कहते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे पार्वती और महेश्वरी, यहाँ पर आपका बिल्कुल राइट आंसर आपका है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया, ऑप्शन नंबर ए होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। पूर्वी हिंदी क्षेत्र में कौन सी बोली नहीं बोली जाती? पूर्वी हिंदी में देखिए आपकी अवधी बोली जाती है, बघेली भी बोली जाती है, छत्तीसगढ़ी भी बोली जाती है, बट जयपुरी आपकी नहीं बोली जाती। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी होगा। हिंदी भाषा यहाँ पर लिखा हुआ राज्य के अंतर्गत कौन सा राज्य इनमें से नहीं है? उनतालीस नंबर बताइए। हाँ, उनतालीस नंबर में यहाँ पर जवाब हमारे बीच आ चुका है, कह रहे हैं महाराष्ट्र, बिल्कुल सही है। महाराष्ट्र जो राज्य है आपका ना, हिंदी भाषा राज्य के अंतर्गत कौन सा राज्य नहीं है? महाराष्ट्र नहीं है। रामचरित मानस के रचयिता कौन है? चालीस नंबर बताइए, बहुत ही आसान प्रश्न है। बिल्कुल सही जवाब दिया गया गोस्वामी तुलसीदास जी, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर चालीस का ए होगा। अंग्रेजी का हिंदी अनुवाद यहाँ पर बताइए, है ना, यहाँ पर राइट आंसर बताइए क्या होगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है disaster to environment is the biggest problem, बताइए इसका आंसर क्या होगा। पर्यावरण से बचना चाहिए, पर्यावरण को हानि पहुंचाना आज की बड़ी समस्या, बड़ी समस्या लगा, बिगेस्ट प्रॉब्लम, आपको यहीं से आइडिया लग गया होगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी नंबर आपका सही होगा। अगला प्रश्न बताइए। शिक्षा मनुष्य जीवन की नींव है, सही अनुवाद में लिखिए। यहाँ पर बयालीस का आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका होगा education is the foundation of our life. Option number यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। अगला प्रश्न बताइए।
यहाँ पर देखिए गद्यांश दिया गया, आपसे यहाँ पर प्रश्न पूछे गए हैं। हिंदी साहित्य इतिहास को यहाँ पर चार भागों में बांटा गया है, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। भक्तिकाल के संत कवि सूरदास जी को जान को कौन नहीं जानता है। इस तरीके से देखिए पूरा आपका, इस तरीके से आप पूरा पढ़ेंगे और इसी के आधार पे आपको आंसर देना होगा, जो कि बहुत आसान होते हैं, आप आराम से कर सकते हैं। हिंदी साहित्य के इतिहास में कितने भागों में बांटा गया है, हमने बोला ना गद्यांश पढ़ के आप आंसर बहुत ही आसानी दे सकते हैं। और ये आपका चार भागों में बताया था, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। सूरदास जी कौन से काल के संत कवि हैं? तो अभी हमने बताया था ये भक्ति काल के हैं, ऑप्शन नंबर ए नंबर आपका सही होगा। निम्नलिखित रचनाओं में से कौन सी रचना सूरदास जी की नहीं है? तो अगर हम 45 नंबर में बात करेंगे रमैनी, रमैनी जो रचना ये दोस्तों कबीरदास जी की है, है ना, कबीरदास जी की है, इसलिए यही वाली नहीं होगी। बाकी देखिए सूरदास जी की बात करेंगे ना, सात सब शुरू है, सूर सागर है ना, सूर सारावली, साहित्य लहरी, ये सब साथ ही इनकी शुरू है, तो रमैनी आपका नहीं होगा। सूरदास के पदों में कौन सा रस नहीं पाया जाता है? छियालीस नंबर में बात करेंगे तो यहाँ पर जो आपका रस है श्रृंगार पाएगा, शांत रस भी और वात्सल्य, लेकिन भयानक रस आपका नहीं पाया जाता है। छियालीस नंबर का यहाँ पर डी नंबर आपका करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आधे अधूरे किस विधा की रचना है? आधे अधूरे किस विधा की रचना है? तो 47 का आपका हो जाएगा ये नाटक है। कौन सी विधा है? नाटक है। जयद्रथ वध किसकी रचना है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है 48 नंबर, तो ये रचना जो आपकी है मैथिली, 48 का सी, हाँ मैथिली शरण गुप्त, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी है। जिनका भी जवाब आ रहा है ना सी, बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से छायावादी यहाँ पर बताइए रचनाकार कौन है? छायावादी रचनाकार की बात हो रही है उनचास नंबर में और बताया जा रहा है सी नंबर, बिल्कुल सही है, सुमित्रा नंदन पंत, बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया गया है। देखिए महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद निराला यानी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, माखनलाल चतुर्वेदी, ये सब दोस्तों छाया छायावादी रचनाकार ही हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सुमित्रा नंदन पंत आपको लगा देना। हिंदी साहित्य को कितने कालखंडों में विभक्त किया गया है? तो 50 नंबर में आपका आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल, यानी टोटल आपके कितने खंडों में विभक्त किया गया? चार। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी से लेकर चौवन तक लिखा हुआ, नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर देखिए गद्यांश आपको दिख रहा है, लिखा हुआ है, यहाँ पर आप देखिए पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है अपने प्रियजनों से रहित राज्य किस काम का, प्यारी मनुष्य जाति का सुख ही जगत के मंगल का मूल साधन है। और इस तरीके से आप पूरा यहाँ पर गद्यांश को पढ़ेंगे और इसी पे आपको आंसर देना है। तो सबसे पहले देखिए पूछा गया इक्यावन नंबर, किससे रहित राज्य किस काम का, तो यहाँ पर साफ साफ देखिए लिखा हुआ है अपने प्रियजनों से रहित राज्य किस काम का, तो कंफर्म हो गया आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा, प्रियजनों से होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, जो कि बिल्कुल आपको दिख भी रहा है। और यहाँ पर देखिए बावन नंबर आपसे पूछा गया है जगत का अर्थ क्या होता है, तो ये सभी को पता होना चाहिए जगत का मतलब क्या होता है, संसार होता है, है ना, संसार होता है, ऑप्शन नंबर बी होगा। निष्फल का आशय क्या होता है, निष्फल, है ना, तो निष्फल जो आपका है यहाँ पर आप इसको गद्यांश में पढ़ेंगे तो आपका जो आंसर आएगा यहाँ पर क्या होगा, निष्फल यानी व्यर्थ। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ सुख के खेत को हरा भरा और प्रफुल्लित करने का अर्थ क्या है। यहाँ पर देखिए आपको बताना है सुख के खेत को हरा भरा और प्रफुल्लित करने का अर्थ क्या है। यहाँ पर चौवन नंबर का होगा जीवन को सुखमय बनाना। अब देखिए यहाँ पर पचपन नंबर से आपके प्रश्न स्टार्ट है, आपको जवाब देना है। निम्न में से दीर्घ स्वर यहाँ पर क्या होगा, पचपन का आंसर बताइए, सभी लोग कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर पचपन का राइट आंसर क्या होगा, दीर्घ स्वर। देखिए आपके मूल दीर्घ स्वर आपने पढ़ा होगा, संयुक्त दीर्घ स्वर पढ़ा होगा, है ना। तो देखिए बड़ी ई, <clears throat> हाँ बिल्कुल सही है, और ई और ए और ऐ, ए आई ओ तो आपका संयुक्त में चला जाएगा। हाँ यहाँ पर देखिए आंसर आ चुका है, बड़ा आ, बड़ी ई और बड़ा उ, ये आपके मूल दीर्घ स्वर होते हैं। ए आई ओ ये आपके संयुक्त दीर्घ स्वर होते हैं। दीर्घ स्वर में भी दो कैटेगरी बटे हुए हैं। तो जो पचपन नंबर का आंसर आपका यहाँ पर होगा, हाँ यहाँ पर आपका कौन सा लगाइए बताइए। देखो यहाँ पर आपको ये तो हो नहीं सकता क्योंकि ये तो दीर्घ स्वर नहीं है, स्वर है। ऑप्शन नंबर ए तो नहीं होगा। अगर इन दोनों को लगाएंगे तो ये आपके आ जाएंगे किसमें, संयुक्त दीर्घ स्वर में। आंसर आपको लगाना पड़ेगा बी नंबर। बी नंबर आ रहा है, देख लीजिए सभी का, हाँ बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए। यहाँ पर देखिए आपको बताना है निम्न में से अंतस्थ व्यंजन कौन सा है। अंतस्थ व्यंजन कौन सा है, यहाँ पर देखिए छप्पन नंबर का जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा। छप्पन नंबर का जवाब आ चुका है सी नंबर। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर वह होगा यारा लावा, चार अंतस्थ व्यंजन होते हैं। अल्प प्राण बताइए सत्तावन नंबर में, अल्प प्राण बताइए पहला, तीसरा और पांचवा, है ना। जो आठ नंबर होते हैं ना वो आपके क्या होते हैं, अल्प प्राण होते हैं। और दूसरा और चौथा जो होता है वो महाप्राण होता है। हाँ बिल्कुल सही है, सत्तावन नंबर का बी होगा, गा नंबर। ऐसे याद रखिए अल्प में देखिए, अल्प में आ आया ना तो आ से मतलब आठ नंबर। आठ नंबर में आपके कौन कौन से होते हैं, वन होता है, थ्री होता है, फाइव होता है, और टू फोर हो गए आपके महाप्राण हो जाएंगे। इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। निम्न में से घोष वर्ण कौन सा है, अट्ठावन नंबर बताइए। तो यहाँ पर आपका ए नंबर जो लिखा हुआ है ना जा, यही आपका हो जाएगा।
हाँ बिल्कुल सही है। जा जो है घोष, यानी घोष को ही सघोष कहते हैं। घोष सघोष आप जानते ही होंगे। हाँ देखिए सघोष या घोष की बात एक ही है। इसमें क्या होता है, अघोष में क्या होता है दोस्तों, पहला और दूसरा जो व्यंजन होता है वो अघोष होता है, और तीसरा चौथा पांचवा क्या होता है, सघोष होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा, अट्ठावन का ये। उनसठ नंबर बताइए ओष्ठ वाला, तो ये आपका हो जाएगा। ओष्ठ में देखिए आपके आते हैं पा वर्ग में तो सभी आते ही हैं, पा वर्ग में सभी आते हैं, पा फा बाबा माँ जो भी है। और इसके बाद छोटा ऊ और बड़ा ऊ है ना, ये भी आपका ओष्ठ में ही आता है, तो यहाँ पर डी होना चाहिए, उनसठ का डी। हाँ देख लेते हैं सभी का आंसर आ रहा है। हाँ बिल्कुल सही है। अगला बताइए साठ नंबर, निम्न में से योग रूढ़ शब्द यहाँ पर कौन सा है, साठ नंबर, तो यहाँ पर आपका जलज हो जाएगा, है ना, बिल्कुल सही है, साठ नंबर का बी होगा। जल में उत्पन्न होने वाला क्या होता है, कमल, है ना, बिल्कुल सही है। महोत्सव का संधि विच्छेद क्या होगा, इकसठ नंबर बताइए। महोत्सव का होगा महा प्लस उत्सव, है ना, महा प्लस उत्सव होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। हाँ बिल्कुल दीर्घ संधि है, बिल्कुल सही है। बैलगाड़ी में बताइए समास कौन सा होगा, तो यहाँ पर आपका तत्पुरुष हो जाएगा। ये प्रश्न कई बार पूछा भी गया है बैलगाड़ी में, तो इस चीज़ को विशेष ध्यान रखिएगा। यहाँ पे आंसर जो आपका डी नंबर होगा। आगमन में उपसर्ग बताइए, यहाँ पर तिरसठ नंबर में जवाब यहाँ पर क्या होगा, आगमन में उपसर्ग। तिरसठ नंबर का यहाँ पर बताया जा रहा है बड़ा आ, बिल्कुल सही है। रसोईया में प्रत्यय कौन सा होगा, है ना। नेक्स्ट प्रश्न बताइए चौसठ नंबर, रसोईया में प्रत्यय बता रहे हैं चौसठ नंबर का बी नंबर, हाँ बिल्कुल सही है, रसोईया ईया, बिल्कुल सही है। निम्न में से कौन सा शब्द आपका तत्सम है, पैंसठ नंबर में तत्सम की बात हो रही है तो बताइए पैंसठ का कह रहे हैं, हाँ पैंसठ का जवाब दीजिए ए नंबर, हाँ बिल्कुल सही है, क्षेत्र है। देखिए जो क्षेत्र आपका ये तत्सम शब्द है, याद रखिएगा। इसका तद्भव बताइए क्या होगा, तो तद्भव दोस्तों क्या होता है, खेत होगा। इसका तद्भव क्या होगा, इसका खेत आपका हो जाएगा। निम्न में से कौन सा शब्द आपका तद्भव है, छाछठ नंबर बताइए। तद्भव देखिए जीव जो आपका है ना ये तद्भव में आएगा, ये तद्भव में आएगा, है ना। यौवन आपका तत्सम में है, स्थान आपका तत्सम में है, निर्झर भी आपका तत्सम है, ये सब तत्सम में ही है, ऑप्शन नंबर सी होगा, बिल्कुल सही है। निम्न में से देशज शब्द यहाँ पर कौन सा है, सड़सठ नंबर बताइए। देशज इनमें से कौन सा होगा, देखिए जो गोबर आपका है और घोड़ा है, ठीक है ना, और ये हल्दी, ये सब दोस्तों आपके क्या है, ये आपके तद्भव हैं। ये क्या है, तद्भव है। तो ये तो कंफर्म हो गया, ये तीनों में तो कोई नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर डी होगा कटोरा। सड़सठ का डी नंबर। अड़सठ नंबर बताइए, निम्न में से कौन सा शब्द आपका विदेशी है, अड़सठ, तो ये आपका टिकट हो जाएगा।
निम्न में से संज्ञा शब्द कौन सी है? उनहत्तर नंबर बताइए। तो यहाँ पर क्या होगा? सभा, है ना, बिल्कुल सही है। देखिए सभा यहाँ पर क्या है आपका? समूहवाचक संज्ञा की श्रेणी में आएगा। हाँ उनहत्तर का सी होगा। सेना, पुलिस, है ना, परिवार, ये सब आपके क्या होते हैं? संज्ञा होते हैं। निम्न में से सर्वनाम शब्द बताइए, यहाँ पर सत्तर का आंसर क्या होना चाहिए? तो सर्वनाम यहाँ पे क्या होगा? कौन, है ना, कौन यहाँ पे आपका डी नंबर आपका सही आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। कौन, क्या, किसने, कहाँ आदि, ये सब आपके कैसे हैं? प्रश्नवाचक सर्वनाम है। कौन सर्वनाम का प्रकार है? प्रश्नवाचक का है। निम्न में से विशेषण शब्द बताइए, यहाँ पर क्या होगा? एक विशेषण होता है, एक प्रविशेषण होता है। तो विशेषण की जो विशेषता बतलाते हैं उन्हें हम प्रविशेषण कहते हैं, बट यहाँ पर आपको विशेषण बताना है। इकहत्तर नंबर जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। हाँ आंसर आ चुका है, बिल्कुल सही है, उचित होगा। हाँ बिल्कुल करेक्ट आंसर है। निम्न में से प्रेरणार्थक क्रिया बताइए, यहाँ पर बहत्तर का आंसर क्या होना चाहिए? प्रार्थक क्रियाएं अकर्मक और सकर्मक दोनों क्रियाओं द्वारा बनती हैं, याद रखिएगा। तो यहाँ पर जो आपका लिखा हुआ है ना गिराना, ऑप्शन नंबर सी नंबर को ध्यान से देखिए। गिराना जो है आपका गिर, है ना, अवाना, बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका अकर्मक और सकर्मक, हाँ बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी होगा। गिराना क्या है आपका? प्रेरणार्थक क्रिया है, बिल्कुल सही है। निम्न में से अव्यय बताइए, यहाँ पर क्या है? तिहत्तर का आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए? अव्यय। अव्यय इसमें ठीक हो जाएगा, जो ठीक लिखा हुआ यही आपका अव्यय है। पक्षी का पर्यायवाची बताइए, इनमें से कौन सा होगा? भूधर, मीन, वृंद और विहग, ये लिखा हुआ है, तो यहाँ तो विहग हो जाएगा, सिंपल था। जटिल का विलोम क्या होता है? बहुत ही आसान है। जटिल का क्या होता है? सरल होता है, ऑप्शन नंबर ए होगा। जो देने योग्य है उसके लिए एक शब्द यहाँ पर क्या होगा? छिहत्तर नंबर, छिहत्तर का देखिए कमेंट करते रहिए सभी लोग। हाँ बिल्कुल सही है, छिहत्तर का बी होगा, बिल्कुल सही है, दे होगा। और यहाँ पर देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, दिन और दीन शब्द युग्म का सही अर्थ क्या होगा? तो एक तो देखिए दिन जो आपका ये तो दिवस से रिलेटेड हो गया, एक दीन जो आपका है ना ये आपका दोस्तों क्या है, गरीब से रिलेट करेगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सतहत्तर का पहला होगा। निम्न में से कौन सा शब्द आपका अनेकार्थक है? अनेकार्थक देखिए आपको बताना है। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं अनेकार्थी शब्द, यहाँ पर आपका अंबर, अंबर क्या है आपका अनेकार्थी शब्द है, है ना। आकाश, वस्त्र, बादल आदि, है ना, ये सब आपका क्या है अनेकार्थी में आएगा। निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द बताइए। अब देखिए <clears throat> शुद्ध कैसे लिखा हुआ, तो ये तो सिंपल है। उन्यासी नंबर आपको परीक्षा सही लिखा हुआ है, बाकी तो परीक्षण में रा में बड़ी के मंत्र लगनी चाहिए था। पूज्य भी गलत दिया, प्राण में आड़ा बनता है, ये सब आपके अशुद्ध होते हैं। निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से देखिए अशुद्ध बताना है। अस्सी नंबर में जो गलत है वो वाला बताना है।
प्रादेशिक सही है, व्याप्त भी सही है, है ना, माधुर्य भी सही है, प्रामाणिक यही वाला आपका क्या है, गलत है, प्रामाणिक होता है, तो इसलिए आंसर आपको डी नंबर लगाना होगा। माधुर्य तो सही लिखा है, है ना, माधुर्य सही रखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से अधिक कारण, अधिक कारण, अधिकरण कारक का परसर्ग कौन सा है? चलिए यहाँ पर देखिए कमेंट करना है। इक्यासी नंबर का जवाब यहाँ पर क्या होना चाहिए? कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान को के लिए अपादान से अलग अलग होने के अर्थ में संबंध काकी की रारी रे अधिकरण में पर संबोधन हे अरे हाँ ये सब आते हैं। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, यहाँ पर आपका क्या होगा, पर आपका हो जाएगा अधिकरण। निम्न में से पुल्लिंग शब्द बताइए, यहाँ पर बयासी नंबर का जवाब क्या होगा? बयासी का कह रहे हैं सी नंबर होगा, बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी होगा। निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द यहाँ पर क्या होगा, तिरासी नंबर, गरिमा, हाँ बिल्कुल सही है, तिरासी का भी होगा। किसका प्रयोग सदैव बहुवचन में होता है? देखिए यहाँ पर दर्शन शब्द, दर्शन हो गया, प्राण हो गया, हस्ताक्षर हो गया, आँसू हो गया, है ना, बाल हो गया, होश हो गया, ये शब्द हमेशा दोस्तों बहुवचन में प्रयुक्त होते हैं, याद रखिएगा। तो यहाँ पे आपका दर्शन आपका हो जाएगा। निम्न में से भूतकाल का उदाहरण यहाँ पर कौन सा है बताइए। पचासी नंबर का जवाब क्या होगा? भूतकाल यानी पूर्णकाल का बात हो रही है, भूतकाल, तो यहाँ पर आपका राम घर गया था, ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा, बी नंबर वाला आपका बिल्कुल सही आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। जिनका भी बी आ रहा ना, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। निम्न में से भाववाच्य यहाँ पर बताइए, छियासी का आंसर यहाँ पर क्या होगा? भाववाच्य इनमें से कौन सा है? छियासी का बताइए, कमेंट करिए। छियासी का सी बिल्कुल सही, वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब दिया गया। मोहन से बैठा नहीं जाता, बिल्कुल सही है। निम्न में से कौन सा मिश्र वाक्य है, है ना, मिश्र वाक्य, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य बहुत अच्छे से आपको बताया है। तो यहाँ पर बताइए सत्तासी का आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए? जब सवेरा हुआ तब हम लोग बाहर गए, है ना, यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा बताइए। देखिए जब मुख्य वाक्य और अन्य आश्रित वाक्य होते हैं ना, एक दूसरे पे डिपेंड होते हैं। जब सवेरा हुआ तब हम बाहर लोग गए, तो कहने मतलब बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर मिश्र आपका हो जाएगा, है ना, मिश्र वाक्य आपका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, बिल्कुल सही है। मैंने विद्यालय जाना है, इनमें देखिए मैंने वर्ड गलत है ना, कई बार बताया है, मैंने तो होगा ही नहीं, यहाँ पर होना चाहिए था मुझे विद्यालय जाना है, है ना, मुझे विद्यालय जाना है, तो आंसर आपका यहाँ पर पहला ही होगा। प्रश्न चिन्ह यहाँ पर बताइए कौन सा, आप बताओ इसमें प्रश्न चिन्ह, इतना आसान प्रश्न बताइए कौन नहीं बता पाएगा। ये प्रश्न प्रश्न चिन्ह ऑप्शन नंबर बी होगा। आसमान फट जाना मुहावरे का क्या मतलब होता है, नब्बे नंबर, तो इसका मतलब होता है आफत आ पड़ना, ऑप्शन नंबर डी होगा। हाँ बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया गया। नेक्स्ट प्रश्न बताइए।
हाँ बिल्कुल देखिए, स्वावलंबी होने के लिए सही मुहावरा बताइए, यहाँ पर क्या होगा? इक्यानवे नंबर। स्वावलंबी होना, इक्यानवे का आंसर आपके यहाँ पर होगा पैरों पर खड़ा होना। जब कोई व्यक्ति अपने पैरों पर खड़ा हो जाएगा ना तो उसको बोलते हैं स्वावलंबी होना। यहाँ पर लिखा हुआ है, नेक्स्ट प्रश्न है, बोए पेड़ बबूल का आम कहाँ से होए, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होता है? इसके कहावत से ही देखिए थोड़ा सा आप आइडिया लगा सकते हैं, है ना। आइडिया यही है इसका कि जैसा कर्म करोगे वैसा फल मिलेगा, है ना। जैसा कर्म करोगे वैसा फल मिलेगा, यही इसका मतलब होता है। लाभ ही लाभ अर्थ के लिए सही लोकोक्ति क्या होगा? तो लाभ ही लाभ का मतलब होता है कि हमारी अगर पांचों उंगलियां घी में, जरूर बोल नहीं देते लोकोक्ति में, पांचों उंगलियां घी में भाई तुम्हारी, इसका मतलब लाभ ही लाभ हो रहा है। इसका मतलब आंसर आपका ए नंबर आपको लगा देना है। मूल पाठ की व्याख्या के साथ अनुवाद कहलाता है, क्या कहलाता है आपको बताना है। मूल पाठ की व्याख्या के साथ जो अनुवाद होता है उसको हम कहते हैं व्याख्या अनुवाद कहते हैं। क्या कहते हैं? व्याख्या अनुवाद कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी वाला आपका सही होगा। ब्रज हिंदी की किस उपभाषा के अंतर्गत है? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है। ब्रज जो है हिंदी की किस उपभाषा के अंतर्गत है? ऑप्शन दिए गए हैं पहाड़ी हिंदी, पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी और राजस्थानी हिंदी। तो पंचानवे का आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, सी नंबर होगा। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब है। अब देखिए अमेंडमेंट के लिए सटीक हिंदी, जब हम आपको कॉन्स्टिट्यूशन संविधान में प्रश्न अक्सर करवाएं, संविधान संशोधन है ना, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट यानी संशोधन होता है। ये ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? संविधान संशोधन किस अनुच्छेद में, ये आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा। 96 का आपका यहाँ पर बी होगा। सूर सागर के रचयिता कौन है? 97। तो यहाँ पर देखिए सूर सागर के रचयिता पूछा गया है, है ना। सूर सागर के रचयिता कौन है? 97। तो यहाँ पर आपका सूरदास हो जाएगा, कल ही प्रश्न करवाया था। निम्न में से रीत काल का कवि इनमें से कौन सा है, है ना। यहाँ पर देखिए रीत काल का कवि बताना है 98 में, और 98 का जवाब हमारे बीच आ चुका है तीन सौ अड़सठ आर्टिकल। हाँ बिल्कुल सही है, आर्टिकल नंबर तीन सौ अड़सठ है, संविधान संशोधन, बिल्कुल बात सही है। यहाँ पर बताइए रीति काल का कवि इनमें से कौन सा है 98 का। तो यहाँ पर देखिए 98 का जवाब आ चुका है और कह रहे हैं सी नंबर बिहारी जी, बिल्कुल सही जवाब है। उसने कहा था कहानी के लेखक कौन है? उसने कहा था कहानी के लेखक हैं आपके चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी आपका होगा। और उर्वशी किसका महाकाव्य है? तो यहाँ पर देखिए सौ नंबर का, देखिए जयशंकर प्रसाद तब आप लगाइएगा जब रामधारी सिंह दिनकर ऑप्शन न दिया हो। अगर इन दोनों में दिया हो तो पहले आपको रामधारी सिंह दिनकर वाला ही आपको टिक करना है, नहीं तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। अगर ये ऑप्शन नहीं होता तब आप जयशंकर प्रसाद लगाइएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? सी नंबर आपका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज आपकी सुपर फास्ट क्लास खत्म कर दी है, पचासी प्रश्न लिए थे हिंदी के, और इसी तरीके से आप पढ़ते रहिए। और अगली क्लास आपकी रात साढ़े नौ बजे होगी, तो सभी लोग साढ़े नौ बजे वाली क्लास में जरूर आइएगा। रीजनिंग के बहुत ही बेहतरीन प्रश्नों को लेकर आ रहे हैं। रात को मिलेंगे साढ़े नौ बजे। सभी को जय हिंद, सभी को वंदे मातरम।